दोस्तों, DRAGON FLY, जिसे हिंदी में ब्याद पतंग कहा जाता है, हेलीकॉप्टर जैसे इसके शरीर की बनावट, रंग बिरंगे चटक रंग और दिखने में खूबसूरत होना इसे इंसेक्ट की दुनिया में एक अलग ही स्थान देता है। वैसे दोस्तों, आज हम इसके जन्म और इसके लाइफ सर्किल से जुड़े कुछ फैक्ट्स को जानने की कोशिश करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि DRAGON FLY कास्ट आज से करीब 30 करोड़ डीएच साल पुराना है, जब पृथ्वी पर डायनासोर का राज हुआ करता था। ऐसा माना जाता है कि उस समय DRAGON FLY साइज में काफी बड़े हुआ करते थे। भले ही आज यह साइज में छोटे हो, लेकिन आज भी यह अपने अस्तित्व को बचाए हुआ है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों, DRAGON FLY की आज करीब 5000 प्रजाति आज पृथ्वी पर निवास करती है और यह गर्म प्रदेशों में नदियों, तालाबों और झील जैसे जल स्रोतों के पास निवास करती है और पानी में ही अपने अंडे देती है। दोस्तों, एक अंडे से DRAGON FLY बनने तक का सफर काफी रोमांचक या यूं कहें तो काफी संघर्ष से भरा होता है। इस जीव का जीवन चक्र अंडा, नीम्प और वयस्क जैसे 3 स्टेज से होकर गुजरता है, तब जाकर यह एक DRAGON FLY बनती है। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि एक मदर DRAGON FLY भी एक मच्छर की तरह स्थिर पानी के ऊपर या पानी में डूबे जलीय पौधों पर अंडे देती है, जिसमें अंडों की कुल संख्या करीब 1000 तक होती है। उसके बाद अंडों से निकलकर एक नींब यानी लार्वा बनने में इसे 5 दिनों का समय लग जाता है। दोस्तों, नींब बनने के बाद भी इसे एक DRAGON FLY बनने में 6 से 12 महीनों तक का समय लग जाता है, जिसे यह पानी में डूबकर एक नींब के रूप में गुजरती है। दोस्तों, आपको बता दें कि दिखने में यह भले ही खूबसूरत ना हो, लेकिन नींब एक कमाल की शिकारी होती है, जो कि मछलियों के अंडे, मच्छरों के लार्वे, छोटे कीड़े और दूसरे नींब को भी अपना शिकार बनाती है और अपने लाइफ साइकिल को पूरा करती है। मैं इसी तरह यह समय के साथ-साथ एक व्यस्त होती है और उचित समय आने पर पानी से बाहर निकलकर अपने ऊपर खुद को उतार देती है। और यहीं से शुरू होता है एक DRAGON FLY का सफर, जब जो अपने पंखों को फैलाकर आसमान में उड़ान भरती है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।